दोस्तों, यदि आप चाहते हैं बिहार से बीएड करना तो ये वीडियो प्रॉपर आपके लिए ही बनाई जा रही है, क्योंकि बिहार में बीएड के जो नामांकन प्रक्रिया है फरवरी महीने से ही शुरू होने जा रही है। ऐसे में बात करेंगे कि जो बिहार से बीएड करने के लिए आपकी योग्यता होती है वो क्या होनी चाहिए, आपकी पात्रता क्या होनी चाहिए, कितने आवेदन शुल्क देने पड़ते हैं, किस प्रकार आपके ऑनलाइन आवेदन होते हैं, आवेदन में क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लग सकते हैं, इसके अलावा आपके एग्जाम के पैटर्न क्या होती है, सिलेबस क्या होती है, कैसे आपकी चयन प्रक्रिया होती है, उन तमाम जानकारी को इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिससे आपको पूरी जानकारी क्लियर रूप से अभी से ही समझ में आ पाए, ताकि आप बिहार से बहुत ही कम दरों में आप बीएड कर सकते हैं। मैं आपको शुल्क भी बताऊंगा ऑफिशियल तौर पर कि किस कॉलेज का कितना शुल्क रखा जाता है, इसलिए आप अंत तक जुड़े रहिएगा, पूरी जानकारी आपको मिलेगी। अगर आप बिहार से डीएलएड करना चाहते हैं तो इस पर हमने कल ही वीडियो डिटेल में बता दिया है, आपकी उम्र सीमा, योग्यता, पात्रता, सरकारी कॉलेज आपको कैसे मिलती है, पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को देखिएगा। आइए पूरी जानकारी समझते हैं बिहार बीएड एडमिशन 2024 के बारे में। देखिए, सबसे पहले आप सभी का जो सीटें रखी जाती है बिहार बीएड के लिए, तो कुल मिलाकर तेरह हजार से अधिक सीटें होती है। तेरह हजार से अधिक सीटों पर बच्चों की जो नामांकन प्रक्रिया है वो पूरा कराई जाती है। इसके लिए आपकी ऑनलाइन आवेदन जो होते हैं ये फरवरी महीने में विगत दो साल से, जैसे 2022 में भी फरवरी महीने से ही शुरू किया गया था, 2023 में भी फरवरी महीने में शुरू किया गया था और 2024 में भी आपको फरवरी महीने में शुरू होने की संभावना है। इसका अंतिम तिथि जो है मार्च महीने तक चलती है। एक महीना का आपको समय दिए जाते हैं फॉर्म भरने का। फॉर्म भरने के लिए आपको शुल्क देना पड़ता है। अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको एक हज़ार रुपया होता है। कोई अगर बी सी ई बी सी वाले होते हैं, वोमेन जो कैंडिडेट है ई डब्ल्यू एस वाले हैं, उनको 750 देने होते हैं। एस सी एस टी के लिए 500 रुपये यहाँ पर शुल्क रखा जाता। तो तीन प्रकार से यहाँ पर शुल्क का निर्धारण किया जाता है। जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे उस समय कुछ दस्तावेजों की आपकी आवश्यकता होगी, जिसमें आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो देना होगा, सिग्नेचर देना होगा, आपको आवासीय प्रमाण पत्र, अपना जाति प्रमाण पत्र, अगर आपको आरक्षण का लाभ लेना है जैसे एस सी एस टी वाले हैं छूट लेना है तो आपको ये देना होगा। दिव्यांग होंगे तो दिव्यांग प्रमाण पत्र देना होगा। और यहाँ पर कोई अगर पीजी किए हुए हैं तो पीजी का उनको जो है सर्टिफिकेट देना होगा, ग्रेजुएशन किए है तो ग्रेजुएशन का, और दसवीं बारहवीं स्नातक ये सभी का जो है आपको मार्कशीट यहाँ पर अपलोड करने पड़ते हैं। तो ये सब आपको चाहिए। बात करते हैं इसका फॉर्म कौन भर सकते हैं। तो देखिए, फॉर्म भरने के लिए कम से कम आपको जो है स्नातक पास होनी होगी। स्नातक में आपका 50 प्रतिशत अंक होना होगा तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई कैंडिडेट स्नातक भी किया है, स्नातकोत्तर यानी पीजी भी किया है, फिर भी वो इसका फॉर्म भर सकता है। कोई कैंडिडेट बीई बीटेक किए हुए हैं वो भी फॉर्म को भर सकता है। पचास प्रतिशत अंक आपकी होनी चाहिए और बीई बीटेक में आपका विज्ञान एवं गणित जो है सब्जेक्ट होना जरूरी है। और मैंने इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए आपको लिंक भी वीडियो डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दिया है। पूरी जानकारी इस Website पर ऑलरेडी बता दी गई है, जहां से आप इजीली पूरी जानकारी को आप समझ सकते हैं। आइए और भी जानकारी आपको बताते हैं कि बीएड एडमिशन के लिए आपकी उम्र सीमा क्या है। तो देखिए, इसमें कोई उम्र सीमा मिनिमम मैक्सिमम नहीं रखा जाता है। कम से कम आप स्नातक पास होना चाहिए। स्नातक ऐसे भी पास करते करते आपका जो उम्र होता है अठारह साल हो ही जाता है, तो उम्र सीमा का कोई इसमें ये नहीं है। आप स्नातक पास है तो फॉर्म को आप भर सकते हैं। बाकी आप यहाँ पर देख पाएंगे कि किस यूनिवर्सिटी का कितना शुल्क रखा गया, कॉलेज वाइज यहाँ पर आपको शुल्क मिल जाता है। जैसे यही यूनिवर्सिटी है जहाँ से आपको बीएड करना होगा, जैसे आर्यभट्ट यूनिवर्सिटी है जो कि पटना में पड़ता है, बाबा साहेब भीमराव यूनिवर्सिटी है जो कि मुजफ्फरपुर में पड़ता है, बीएनएम मंडल जो यूनिवर्सिटी है जो कि मधेपुरा में पड़ता है, जेपी यूनिवर्सिटी है जो कि छपरा में पड़ता है, कामेश्वर सिंह जो संस्कृत यूनिवर्सिटी है दरभंगा में पड़ता है, एलएनएमयू है दरभंगा में ये पड़ता है, बाकी मगध विश्वविद्यालय है जो बोधगया में पड़ता है। तो इतने सारे करीब जो है दस बारह ऐसे यूनिवर्सिटी है जहां से बिहार में बीएड कराई जाती है। तो ये सभी यूनिवर्सिटी का क्या होता है कि एंट्रांस एग्जाम एक ही कंडक्ट करवाती है, एलएनएमयू यानी ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय। इन सबका क्या कराती है कि एंट्रांस कंडक्ट करवाती है। एंट्रांस में जितने अच्छे आप स्कोर करते हैं उसी अनुसार आपको काउंसलिंग करने का मौका मिलता है। काउंसलिंग जब करते हैं उस समय जो भी यूनिवर्सिटी चुनते हैं उसी अनुसार आपका जो है किसी न किसी यूनिवर्सिटी में नामांकन होता है। अब इसमें भी आपको हम बता दें कि आपको जानना है कि किस यूनिवर्सिटी का शुल्क क्या होता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जहां भी चाहते हैं जिस यूनिवर्सिटी से बीएड करना उस यूनिवर्सिटी के सामने लिंक हमने उपलब्ध करवा दिया, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे पटना यूनिवर्सिटी से काफ़ी सारे कैंडिडेट की इच्छा होती है कि बीएड करे, तो पटना यूनिवर्सिटी वाले जब लिंक को खोलेंगे तो आपके सामने उसका पीडीएफ खुलेगा। देखिए, इस यूनिवर्सिटी के तहत ये कुछ कॉलेज है जहां से आपको बीएड करवाई जाती है, जैसे पटना ट्रेनिंग कॉलेज है जिनका एड्रेस यहाँ पर दिए गया और इसमें जो है करीब एक सौ के करीब सीटें रखी गई है। बाकी डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन जो कि पटना वोमेन्स कॉलेज का है, इसमें भी सौ सीटें के करीब में रखी गई है। और यहाँ पर वोमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज है जिसमें भी सौ सीटें के करीब रखी गई। तो पटना यूनिवर्सिटी में कुल मिलाकर तीन आपको अलग अलग यहाँ पर कॉलेज है जहाँ पर तीन सौ के करीब सीटें रखी गई है जहाँ से आप बीएड कर सकते हैं। लेकिन शुल्क देखना होगा तो इसी पीडीएफ में जब आप इधर आएंगे तो यहाँ पर दो सालों का क्या शुल्क है उसकी जानकारी दी गई है। तो देखिए, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई कर कर इसमें अगर आप जाते हैं काउंसलिंग करते हैं, अगर आपको पटना का यूनिवर्सिटी का कॉलेज अलॉट होता है तो यहाँ पर देखिए इसका जो शुल्क है जनरल ओबीसी का, ये दोनों साल का चौबीस हजार रुपया रखा गया है। वही कोई एस सी एस टी वाले हैं, कोई दिव्यांग है तो उनको मात्र जो है उन्नीस हजार में ही उनका जो है बीएड कंप्लीट हो जाएगा। इसमें भी इतना पैसा आपको अभी नहीं देना है। इसमें लिखा हुआ है कि अभी कॉलेज जब आपका अलॉट होगा, जिस समय एडमिशन होगा उस समय अगर जनरल ओबीसी वाले होंगे तो बारह हजार रुपये देकर आप एडमिशन करवाएंगे। फिर ये जो शेष राशि है अगले साल आपको दे देनी होती है। आधा पैसा देना फर्स्ट ईयर में, आधा सेकेंड ईयर में आपको देना होता है। इसी प्रकार अन्य जो कॉलेज है, जैसे तीन कॉलेज हमने बताया, दूसरे कॉलेज का जो शुल्क है एक लाख नवासी हजार चार सौ छियानवे है और तीसरे कॉलेज के यानी पटना ट्रेनिंग वोमेन्स कॉलेज का चौबीस हजार रुपया शुल्क यहाँ पर रखा गया है दोनों साल का। तो इस अनुसार आप देख पाएंगे। जैसे एल एन एम यू का देखना है तो आप एल एन एम यू के सामने आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर उसकी जानकारी मिल जाएगी कि कितने सीट अलॉट है इसके लिए। साथ ही साथ उस कॉलेज का जो प्रिंसिपल होंगे उनकी भी जानकारी आपको दी गई है। और यहीं पर आप जब आएंगे देखेंगे उनका कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी सारा कुछ दिए हुआ है और दो साल का क्या फी है उनकी जानकारी दिया गया। बाकी बहुत सारे ऐसे कॉलेज है उसी यूनिवर्सिटी में जिसका जो शुल्क है डेढ़ लाख रुपया रखा गया। देखिए मिनिमम जो शुल्क होगा भाई मेरे डेढ़ लाख रुपया तो आपको देना ही है। बहुत सारे ऐसे सरकारी कॉलेज है उस यूनिवर्सिटी के तहत, वहां पर आपको बहुत कम पैसा आपको देने हैं, चौबीस हजार मिनिमम चौबीस हजार किसी में कैटेगरी में देखेंगे नौ हजार है, तो उस अनुसार आप देख पाएंगे। बाकी यहाँ पर क्या है कि डेढ़ लाख से कम प्राइवेट का फीस नहीं है। इस अनुसार आप फी भी देख पाएंगे अपने अनुसार, जिस भी कॉलेज का जिस भी डिपार्टमेंट का देखना है आप देख लीजिएगा। अब बात करते हैं इसका सिलेबस क्या होता है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, उसकी जानकारी समझिए। देखिए इसमें कोई भी आपको निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। इसमें आपको दो घंटे का समय दिया जाता है, एक सौ बीस प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। प्रश्न कहाँ कहाँ से पूछा जाता है तो उसकी जानकारी यहाँ पर दी गई है। तो इसमें देखिए इन विषयों से प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें आपके सामान्य जो इंग्लिश होते हैं उनसे प्रश्न होते हैं, हिंदी से आपके प्रश्न होते हैं, जनरल अवेयरनेस से होते हैं, रीजनिंग से होते हैं, teaching and learning environment in school से भी प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। ये जो आपके एग्जाम होते हैं वो ऑफलाइन होते हैं, ओ एम आर सीट पर आपकी परीक्षा जो है ली जाती है, जिसमें मिनिमम जो है अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको पैंतीस प्रतिशत नंबर लाना होता है, तब जाकर आपको यहाँ पर काउंसलिंग करने का मौका दिया जाता है। बाकी अगर इससे कम आएगा तो फिर आपको काउंसलिंग में भी भाग लेने का मौका नहीं मिलेगा। तो अभी फर्स्ट चरण आपका क्या होगा कि ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होगा, फिर आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। एडमिट कार्ड आने के बाद आप सभी का एग्जाम होगा। एग्जाम में जिस भी अनुसार आप प्रदर्शन करेंगे उस अनुसार आपका स्कोर कार्ड जारी किया जाएगा। स्कोर कार्ड में पता चल जाएगा कि आपका मार्क्स कितने आए हैं। अगर आप इतना लाते हैं तब आपको काउंसलिंग करना होगा। काउंसलिंग में ही आपको कॉलेज चॉइस करना होगा कि कौन से डिपार्टमेंट कौन से कॉलेज आपको चाहिए, उससे चुनेंगे। उसके बाद आपका अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाता है। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि इतना नंबर कम से कम होना ही चाहिए, इसलिए अच्छे से preparation करिए ताकि कम से कम जो है ये मिनिमम है, जरूरी नहीं कि इतना लाएंगे तो हो जाएगा। जितना बेहतर आप लाएंगे, जैसे एक सौ बीस नंबर का आपके एग्जाम होंगे। अगर आप इसमें 80 प्लस ले आते हैं तो 100% चांसेस होता है कि गवर्नमेंट कॉलेज या सेमी गवर्नमेंट या आपको वो न मिले तो प्राइवेट मिलेगा। देखिए गवर्नमेंट कॉलेज का फी आपने देखा कि चौबीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार तक होता है। उसके अलावा सेमी गवर्नमेंट जो होता है अर्ध सरकारी, जो आधा सरकारी आधा प्राइवेट होता है, उसका जो शुल्क है करीब जो मान के चलिए नब्बे हज़ार से प्लस ही रहता है। बाकी प्राइवेट का डेढ़ लाख रुपए से प्लस रहता है। इस अनुसार शुल्क इसका रखा जाता है। और बाकी S C, S T, E B C वाले अदर वाले होंगे तो तीस प्रतिशत मिनिमम है काउंसलिंग में भाग लेने के लिए, इतना नंबर आपको लाने ही होंगे। अब यहाँ पर देखिए जो आपके जनरल इंग्लिश से जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो पंद्रह मार्क्स के होंगे, इसमें पंद्रह नंबर का होगा, मतलब प्रत्येक प्रश्न एक अंक के होंगे। बाकी यहाँ पर दो पाठ्यक्रम के लिए ऑनलाइन अप्लाई होते हैं, एक तो रेगुलर, रेगुलर में जो कैंडिडेट अप्लाई करते हैं उनका जो सिलेबस हमने बताया, जो कैंडिडेट अगर संस्कृत शिक्षा संस्कृत प्रोग्राम को चुनते हैं तो उनका ये जो प्रश्न होते हैं जनरल संस्कृत से पंद्रह प्रश्न पूछे जाएंगे, पंद्रह अंक का। हिंदी से आपको जो है पंद्रह प्रश्न रहेंगे, आपके रीजनिंग से रहेंगे पच्चीस प्रश्न। उसके अलावा बात करें जनरल अवेयरनेस से आपके चालीस प्रश्न रहेंगे, टीचिंग एंड लर्निंग से जो है आपको पच्चीस प्रश्न देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार आपके कुल मिलाकर एक सौ बीस प्रश्न पूछे जाएंगे। बाकी आप यहाँ पर देख पाएंगे जैसे आपके जो जनरल इंग्लिश से प्रश्न होंगे किस किस टॉपिक से हो गए और किस प्रकार आपको पूछा जाएगा, जैसे फिल इन the blanks रहेंगे, स्पेलिंग एरर रहेंगे, इस प्रकार रहेंगे। जैसे हिंदी से इन इन टॉपिक से जो है आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। बाकी यहाँ पर आप आएंगे इंग्लिश से देखेंगे तो इन टॉपिक से आपके प्रश्न रहेंगे, जनरल अवेयरनेस से जो प्रश्न होंगे इन टॉपिक से पूछे जाएंगे। तो ये आपके सिलेबस होने वाली है, बस ये ध्यान रखिएगा। बाकी नीचे जब आप आएंगे कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है उसके बारे में बताया गया है और यहीं पर सभी लिंक भी आपके लिए उपलब्ध करा दिए गए, यहीं से ऑनलाइन अप्लाई भी आप कर सकते हैं, नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है नहीं जारी किया गया है, ये पुराने नोटिफिकेशन के अनुसार जो पैटर्न है वही पैटर्न इस बार भी रहने वाली है, उसके बेस पर हमने आपको पूरी जानकारी बताया। सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं, कॉलेज की डिटेल आप देख सकते हैं। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप पूरी जानकारी को जरूर समझिए और डॉक्यूमेंट जो भी है आप उसको रेडी करिए और सिलेबस हमने बता दिया उसके अनुसार आप अपनी तैयारी को करिए ताकि कहीं ना कहीं आपका जो है अच्छा स्कोर आए और तब जाकर आपको कहीं ना कहीं कोई भी कॉलेज आपको अलॉट हो सकता है। बाकी अपडेट अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप डीएलएड करना चाहते हैं तो बगल में वीडियो मिल रहा होगा, उससे क्लिक कर कर उस वीडियो को देखिए। धन्यवाद।